उत्तर प्रदेश में करीब 20 पीज़ी मुस्लिम मद्दाता और सूबे की कुल 143 सीटों पर मुस्लिम अपना असर रखते हैं इन में से 70 सीटों पर मुस्लिम आबादी 20 से 30 पीज़ी के बीच है जबकि 43 सीटे ऐसी है जहां मुस्लिम 30 परतिशत से भी ज्यादा है राज्ये की करीब 3 दर्जन ऐसी विधान सवा सीटे हैं जहां मुस्लिम उमीदवार चुनाव जीतते रहे हैं करीब 107 विधान सवा सीटे ऐसी हैं जहां मुस्लिम मद्दाता चुनावी नतीजों को हमेशा प्रभावित करते रहे हैं नमस्कार जैभीम जैजोहार मेरा नाम है पूजा अम्बेटकर आप देख रहे हैं जनहित आवाज इस बार पूरे चुनाव के दौरान तीन बाते खूब चर्चा में रही एक बुल्डोजर जिसे भाजपा ने आकरामक तरीके से पेश किया वही मुख्यमंतरी योगी आदित्यनात का 80 बनाम 20 फीजदी वाले बयान पर चुनावी माहौल गरमाया रहा योगी आदित्यनात का कहना था कि यूपी में 80 फीजदी हिंदू भाजपा के पक्ष में है इसलिए इस बार की जो लड़ाई है 80 बनाम 20 की है जबकि अंतिन चरन से पहले CM का मुसल्मानों के प्रती दिल इतना बड़ा हो गया जैसे वो मुसल्मानों को अपना भाई बंदू मानते हो योगी मुसल्मानों के प्रती इतना नरम रवया दिखाने लगे थे कि मुसल्मानों के सबसे बड़े हित्याशी योगी ही हो इस बदलाव ने सारे राजनीतिक पंडितों को भी हैरान कर दिया था एक टीवी चैनल के साथ बातचीत में योगी आदित्येनात ने मुसल्मानों के साथ अपने रिष्टे को लेकर जवाब दिया और कहा कि मुसल्मान उनसे बहुत प्यार करते हैं और वो भी मुसल्मानों से बहुत प्यार करते हैं वहीं सपा के MY समीकरन यानि की मुसलिम और यादव के गठ जोर को तोड़े भीना भाजपा यूपी में सत्ता हासिल नहीं कर सकती थी इसलिए उसने इस तरह का खेल खेला कि यूपी में खेला हो गया भाजपा अपने हिंदूत्व चेहरे के कारण ही हिंदू वोट बैंक को अपनी और खीचने में काम्याब रही वहीं मुस्लिम वोट की बात करें तो मुस्लिम वोट में भी भाजपा ने सेंध मारी उधारन के तौर पर अगर हम पश्चमी यूपी को देखें जहां भाजपा को 2017 से पहले कोई खास भड़त नहीं थी लेकिन 2017 में मुझफर नगर दंगे के बाद यहां के वोट बैंक का समीकरण पिछले चुनाव से बदल गया इस बार भी सभी की निगाहें मुसलिम बहूल सीटों पर रही 2017 के चुनाव में इससे भी ज्यादा चौकाने वाली बात ये थी कि भाजपा ने मुसलिम बहूल छेत्रों या सीटों पर जीत हासिल की थी जिसकी किसी ने उम्मीध भी नहीं की थी भाज़पा ने 82 में से 62 ऐसी सीटों पर जीत हासिल की जहां मुस्लिम वोटरों की आबादी एक टिहाई है देश में मुस्लिमों की आबादी 20 करोड से ज्यादा है और लोग सभा में 27 मुस्लिम सांसद है वहीं 20 करोड से ज्यादा अबादी वाले यूपी में 4 करोड से ज्यादा मुसलिम है इस बार के विधान सबत चुनाव में वीजेपी ने यूपी में एक भी मुसलिम उमीदवार को नहीं उतारा इससे ही मालूम होता है कि भाजपा हमेशा से मुसलिम विरोधी रही है अब सबाल ये उठता है कि बीजेपी मुसलिम को टिकिट क्यों नहीं देती इस सबाल के जवाब में केंद्री ग्रह मंत्री अमिजशा ने कहा कि कौन वोट देता है ये भी देखना पड़ता है यह राजनीतिक शिष्टा चार है एक पार्टी होने के नाते चुनाव जीतना भी जरूरी है अब आप इस बयान से ही अंदाजा लगा सकते हैं कि वीजेपी सिर्फ और सिर्फ वोट की राजनीति करती है और सत्ता में बने रहने के लिए ही जूटे दावे और वादे करती आई है जबकि वो अपने कहे नारे सबका साथ सबका विकास पर भी खरी नहीं उतर पाई है और वहीं मुस्लिमों के मामले में उसकी नफरत किसी से छुपी नहीं है आकडों पर नजर डाले तो यह पता चलता है कि 1980 से 2014 के बीच लोक सभा में मुस्लिम सांसदों की संख्या आदे से भी ज्यादा कम हुई है 1980 में 49 मुस्लिम सांसदों की संख्या 23 से बढ़कर 27 पहुँच गई लेकिन ये बात आपको चौका देगी कि इसमें एक भी सांसद बीजेपी से नहीं है क्यों नहीं है ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ अब जानिये इस पूरे सेनेरियो पर RSS क्या सोचता है RSS की राष्टिय कारे करनी के मेंबर और मुस्लिम राष्टिय मंच के संरक्षक इंदरेश कुमार का कुछ अलगी बयान है वो तो ये कहते हैं कि कुछ मुस्लिम नेताओं और पार्टियों ने मुसलमानों को बहला कर और उनमें देशत पैदा करके राष्टियता से दूर रखा है और ये भी कहा कि नेता मुसलिमों को बीजेपी को हराने के लिए वोटिंग करवाते हैं इसलिए बीजेपी ने सोचा कि इन्हें टिकेट देने के बजाए दूसरे तरीकों से आगे लाया जाए इसलिए जहाँ पार्टी सत्ता में आती है वहाँ मलसी और राज्ये सभा मेंबर के तौर पर मुसलिम समूदाय को आगे बढ़ाती है क्योंकि टिकेट देने पर तो उनकी जमानत जब्त करवा दी जाती है अब ऐसा करके क्या बीजेपी ने कुछ गलत किया ऐसा वो कहते हैं कितनी मासूम और बोली है भाजपा कितना मुसलिमों के हित में सोस्ती है फिर भी मुसलिम समूदाय के लोग जो हैं भाजपा का प्रेम समझी नहीं पाते RSS के मेंबर इंद्रेश इतना ही नहीं आगे कहते हैं आज जहां BGP की सरकारे हैं पार्टियों ने सोचा कि अब ये कहां जाएंगे लोटकर हमारे पास ही आएंगे ऐसे मुसल्मान ने अपनी इज़त गवाकर उनकी गुलामी स्विकार कर ली है ऐसा वो कहते हैं अब वे जान गए है कि उनमें उनका हित नहीं बलकि अहित हुआ है मुसलिम या गैर मुसलिम न केता उबरे वो कटर पंथी और हिंसक ही ज्यादा उबरे आरेसेस के लिए वो कहते हैं कि आरेसेस के खिलाब भड़का आया गया है जबकि अटल जी के 6 साल और मोदी जी के 7 साल के शाशन में कहीं कतले आम नहीं हुआ है इन 13 सालों को छोड़ दीजिए तो बाकी के 22 सालों म कई दफा दंगे हुए और मुसलिमों को टार्गेट किया गया मुसल्मान यह सच्चा ही जान चुके हैं इसलिए बीजेपी से जुड़ रहे हैं और बीजेपी के फेवर में उनका वोट बैंक लगातार बढ़ रहा है ऐसा इंद्रेश जी कहते हैं अब मैं आपको बता दू यह जो भी उन्होंने इंद्रेश जी ने कहा वो सब इसके उलट है जहां बीजेपी में एक भी मुसलिम सांसद नहीं है वहीं संस्थाओ में भी मुसलिमों के मेंबर तक नहीं बनाए गए हैं इतना ही नहीं वहीं मोदी के 7 साल के शाशन में सभी भाजपा शासिच छेतरों में सबसे ज्यादा मुस्लिमों के साथ लिंचिंग और मोब लिंचिंग के मामले ही नहीं उनका सरेयाम कतलेयाम किया गया और कैसे शाशन और परशाशन इस पर मूख रहा ये भी छुपा नहीं है दिल्ली दंगों की बात करें तो वहां भी सबसे ज्यादा मुस्लिमों को टार किया जा रहा है तभी उत्तर प्रदेश विधान सबत चुनाव को योगी आदित्यनात ने 80 बनाम 20 का चुनाव क्यों कहा था ये तो आप समझी गई होंगी शुक्रिया